जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं PRAYAGRAJ EDUCATION के यूट्यूब चैनल को। मित्रों, हम लोग चैप्टर संख्या दो उनतीस के प्रश्नों को सॉल्व कर रहे हैं और चैप्टर संख्या उनतीस का नाम है यूरोपीयआधुनिक पुनर्जागरण कालीन कलाकार। इसमें हम कलाकारों के बारे में देखेंगे और उनके चित्रों के बारे में समझने का प्रयास करेंगे। इसमें 350 प्रश्न हो चुके हैं, लगभग 350 प्रश्न हो चुके हैं। आगे के प्रश्नों को आज सॉल्व करेंगे। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि इसमें जो बेहतरीन कंटेंट हम आपको उपलब्ध कराएंगे वो शायद पूरे यूट्यूब चैनल पे आपको कहीं नहीं मिल पाएगा। हम हर एक कलाकार के बारे में एनालिसिस करके आपके सामने प्रस्तुत कर रहे हैं, उनके चित्रों को आपके सामने प्रदर्शित कर रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको पूरे यूट्यूब पे आपको कहीं नहीं मिल पाएगा चित्रकला में, ठीक है। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलते हैं आज के पहले प्रश्न की ओर। आज का पहला प्रश्न होगा तीन सौ उनचास नंबर का प्रश्न और तीन सौ उनचास नंबर का प्रश्न आप सभी के सामने आ रहा है। कह रहा है कि व्यंग्य चित्रकार के रूप में किस कलाकार ने किस कलाकार ने कार्य शुरू किया था। ओनोर दोमी का नाम आप लोगों ने सुना होगा। ओनोर दोमी 1808 में इनका जन्म हुआ था और ये फ्रांस के कलाकार हैं। ये चित्रकार, मूर्तिकार, प्रिंट मेकर के रूप में जाने जाते हैं और इन्होंने कई व्यंग्य चित्र भी बनाए हैं। और इनके कुछ प्रमुख चित्र हैं जैसे कि न्यायालय हो गया, रेल का डिब्बा या तृतीय श्रेणी का डिब्बा, रंगमंच का दृश्य, डॉन क्विकजोट की, की के कहानी चित्र या शैलियों की लड़ाई, दो वकील इत्यादि इनकी कई प्रमुख चित्र रहे हैं। तो ओनोर दोमी का जन्म जो है फ्रांस में हुआ था 1808 ईस्वी में। इन्होंने व्यंग्य चित्रकार के रूप में कार्य को शुरू किया था। अगले प्रश्न की ओर चल रहे हैं। प्रश्न संख्या 350 नंबर पे। 350 नंबर कह रहा है the artist studio, the artist studio किस कलाकार की कृति है? ये कलाकृति है कुर्बे की। आर्टिस्ट स्टूडियो को कुर्बे ने बनाया है और कुर्बे के बारे में हम लोग जानते हैं कि 1819 में जन्मे, फ्रांस में जन्मे कलाकार हैं और ये चित्रकार मूर्तिकार के रूप में जाने जाते हैं। इनकी द आर्टिस्ट स्टूडियो या इसे इसी को द पेंटर स्टूडियो और the Barbarian on and answers और द स्टोन ब्रेकर्स, ये इनकी कुछ प्रमुख कृतियां हैं, पत्थर तोड़ने वाले स्टोन ब्रेकर्स, ठीक है। कुर्बे ही कुर्बे के कुछ स्टेटमेंट बहुत प्रसिद्ध हैं, जैसे कि वो कहा करते थे चित्रकला यथार्थ परक होनी चाहिए और उसका सीधा जुड़ाव और उसका सीधा जुड़ाव वास्तविक पदार्थ से होना चाहिए, काल्पनिक नहीं होना चाहिए, वास्तविक होना चाहिए। और इनका ये कहना था यथार्थवादी कलाकारों में ये सबसे ज़्यादा प्रमुख कलाकार के रूप में या इन्हीं के द्वारा ही यथार्थवादी कला जानी जाती है। इनके कुछ स्टेटमेंट इस तरीके से हैं जो कि परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। जैसे एक स्टेटमेंट ये हो गया, मुझे देवताओं को दिखाओ मैं उनके भी चित्र खींचूंगा। ये कुर्बे कहा करते थे, देवताओं को दिखाओ उनके भी चित्र खींचूंगा। और इनका ये ये रोमांसवाद पे एक कमेंट किए थे। रोमांसवाद पे ये कहा कहा करते थे कि ओरना के दफन के साथ ही रोमांसवाद का दफन हो गया था।
तो ये सारी बातें थी कुर्बे के बारे में। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब हो जाए, क्योंकि द आर्टिस्ट स्टूडियो या द पेंटर स्टूडियो ये कृति है आपकी, ये व्यंग्य चित्र था इनके क्या नाम है कि उन सभी कलाकारों के ऊपर जो कि स्टूडियो में काम किया करते थे, प्रभाववादी या इसके पूर्व की जो भी शैलियाँ रही हैं। तीन सौ इक्यावन नंबर के प्रश्न की ओर चलेंगे। तीन सौ इक्यावन नंबर प्रश्न कह रहा है कि कुर्बे की पेंटिंग में भावनात्मक शून्यता, प्रकाश और आकार की सटीकता शामिल है। कथन सही कह रहा है। तर्क कह रहा है क्योंकि उन्होंने यह महसूस किया कि पेंटिंग में वही दर्शाया जाना चाहिए जो कलाकार को वास्तविक रूप से दिखता है। तर्क और कथन दोनों सही है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब हो जाएगा। यथार्थवादी कलाकार हैं, इसी तरीके के बात करेंगे। तीन सौ बावन नंबर कह रहा है यथार्थवादी पेंटिंग की कला मानसिक स्वचालन को दर्शाता है। कथन सही है, मानसिक स्वचालन को यथार्थवादी पेंटिंग दर्शाता है। और यथार्थवादी पेंटिंग का अर्थ होता है कि जै, जैसी चीजें दिख रही हैं एज इट इज उसको प्रदर्शित करना। और यथार्थवाद कल्पना और छवियों की तर्कहीन निकटता पर निर्भर करता है। कथन और तर्क दोनों सही है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है टर्नर के बारे में, कह रहा है भूदृश्य कलाकार, भूदृश्य चित्रकार कौन है? तो इसमें टर्नर भूदृश्य चित्रकार है। इसके साथ टर्नर के साथ ही जॉन कॉन्स्टेबल भी इंग्लिश भूदृश्य चित्रकार हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है यथार्थवादी, यथार्थवाद का प्रमुख चित्रकार कौन है? कुर्बे के द्वारा ही यथार्थवाद को शुरू किया गया था। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब। 355 कह रहा है कौन यथार्थवादी चित्रकार चित्रकार के साथ साथ व्यंग्य चित्रकार भी था। तो जैसा मैंने बताया कि ओनोर दोमी जो है ये व्यंग्य चित्रकार के रूप में इन्होंने काम शुरू किया था। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न कह रहा है पत्थर तोड़ने वाले कृति के कलाकार का नाम क्या है? इसके पहले के प्रश्न में मैंने बताया था कि कुर्बे की एक रचना है पत्थर तोड़ने वाले, और पत्थर तोड़ने वाले की को बनाया है कुर्बे ने, गुस्ताव कुर्बे ने। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब हो जाएगा। तीन सौ सत्तावन कह रहा है दो वकील किसकी कृति है? दोमी की कृति है दो वकील। ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब हो जाएगा। तृतीय श्रेणी का डिब्बा या रेल का डिब्बा, इन दोनों को बनाया है ओनोर दोमी ने। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब हो जाएगा। इसके अलावा न्यायालय और शैलियों की लड़ाई भी इनकी प्रसिद्ध कृतियां रही हैं। तीन सौ उनसठ नंबर कह रहा है गुस्ताव कुर्बे का जन्म कहाँ हुआ था? मैंने बताया कि 1819 ईस्वी में गुस्ताव कुर्बे का जन्म हुआ था आपके फ्रांस में। ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर चल रहे हैं। अगला प्रश्न, अच्छा 1819 भारत के चित्रकला में किस लिए प्रसिद्ध है? कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। मैं हिंट दे दे रहा हूं कि यहाँ पे किसी गुफा की खोज हुई थी 1819 ईस्वी में, और किस गुफा की खोज हुई थी कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा।
अगला प्रश्न है, किस कलाकार ने marriage at mode, marriage a la mode श्रृंखला को चित्रित किया? मैरिज एला मोड को विलियम होगार्थ ने चित्रित किया है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब हो जाएगा। तीन सौ इकसठ नंबर प्रश्न आपके सामने है और तीन सौ इकसठ नंबर प्रश्न आपसे कह रहा है कि समकालीन यथार्थवाद की पहचान एक लाक्षणिक गुरु के रूप में है, जिसका शक्तिशाली अध्ययन मानव शरीर हेतु किरकिराहट और प्यार दोनों को प्रकट करना चाहता प्रकट करना है। तो ये सारी बातें बात किया जा रहा है लुसियान फ्रायड के बारे में 1922 ईस्वी में। 1922 से 2011 ये गलत है। 1922 से 2011 सही बात कर रहा है, लुसियान फ्रायड की ये बातें हैं। ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब है। तीन सौ बासठ कह रहा है कि इनमें से असमान नाम बताइए, तो असमान नाम इसमें कुर्बे क्योंकि ये यथार्थवादी हैं, बाकी सब आ, मतलब कि कला समीक्षक के रूप में जाने जाते हैं। जैसे कि ये सौंदर्य शास्त्र के लेखक हैं, हीगल भी आ, कला समीक्षक थे, अरस्तु विद्वान थे, अरस्तु उसके गुरु थे, सिकंदर के गुरु थे। हीगल हीगल ने स्टेटमेंट दिया था भौतिकवाद किससे समर्थन करके इन्होंने स्टेटमेंट दिया था। तो ये कुर्बे यथार्थवादी चित्रकार है, बाकी ये सभी कला समीक्षक के रूप में जाने जाते हैं। दो सौ तिरसठ नंबर कह रहा है खान मजदूर, ये बारबीजा कलाकार है। अगला आ, मतलब टॉपिक, बारबीजा कलाकार कुछ भी नहीं है, ये एक गांव था बारबीजा, वहीं के जो उस गांव के जो भी कलाकार थे तो उस कलाकार उन कलाकारों का एक समूह था जिनको बारबीजा कलाकार कहा गया। ये बारबीजा फ्रांस के निकट एक गांव है और यहाँ के जो कलाकार हुआ करते थे ये आपके प्राकृतिक दृश्यों का चित्रण किया करते थे। और ये जैसे कि यथार्थवादी चित्रकार थे उसी तरीके से ये कलाकार भी यथार्थ यथार्थ चित्रों का चित्रण किया करते थे, यथार्थ मतलब वस्तुओं का चित्रण किया करते थे। और ये इनकी बड़ी बात ये थी कि घर से बाहर निकल के ये चित्रण किया करते थे। इनमें जो प्रमुख कलाकार हैं उनमें रूसो आ जाते हैं, दोविन्नी आ जाते हैं, दोविन्यो आ जाते हैं और ज्या फ्रांसवा आ जाते हैं और मिले आ जाते हैं। ये इतने कुछ इनके प्रमुख कलाकार हैं। ठीक है, बारबीजा कलाकार प्रकृति चित्रण के साथ साथ ग्रामीण चित्रण भी किया करते थे। ठीक है, अब प्रश्न है, प्रश्न कह रहा है खान मजदूर किस कलाकार की कृति है? खान मजदूर को चित्रित किया है ज्या फ्रांसवा मिले ने। जैसा कि मैंने बताया ज्या फ्रांसवा मिले बारबीजा कलाकार हैं और बारबीजा कलाकार के प्रमुख कलाकारों में इनका नाम आता है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब हो जाएगा। बारबीजा फ्रांस के निकट एक गांव है, इस बारे में आप कंफ्यूजन में बिल्कुल मत पड़िएगा। दो सौ तिरसठ नंबर के प्रश्न की ओर चले। दो सौ तिरसठ नंबर प्रश्न आप सभी के सामने है। कह रहा है किस कलाकार ने स्लीपिंग जिप्सी बनाया था? स्लीपिंग जिप्सी को रूसो ने बनाया था। स्लीपिंग जिप्सी के कलाकार रूसो को माना जाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब हो जाएगा।
थियोडोर रूसो की शताब्दी का फ्रेंच भूदृश्य चित्रकार था तो ये 19वीं शताब्दी का फ्रेंच भूदृश्य चित्रकार के रूप में जाना जाता था रूसो। ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न निम्नलिखित में से भूदृश्य चित्रकार कौन है? तो कोरोट जो है, कोरोट को भूदृश्य चित्रकार के रूप में जाना जाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न है, किस शताब्दी में पाश्चात्य कलाकारों ने साहित्यिक विषयों से निरत होकर प्रकृति के निकट, मैंने बताया कि बारबुजा कलाकार प्रकृति के निकट जाकर चित्रण किया करते थे, सानिध्यता स्थापित की। तो ये बात किया जा रहा है 19वीं सदी के पूर्वार्ध में। जैसा कि मैंने बताया कि बारबुजा कलाकारों का जो समय रहा है अठारह से 1830 से लेकर के 1840-50 के आसपास तक जो समय था, तो ये 19वीं शताब्दी का पूर्वार्ध ही तो था 1830-40। तो इसी समय की बात है, यहीं पे आ, मतलब इसी समय चित्रण किया जाता था बारबुजा शैली में। अगला प्रश्न है तीन सौ अड़सठ कह रहा है कलाकारों का एक दल जो सिर्फ ग्रामीण दृश्य जंगल का ही चित्रण किया करता था, वो कौन सा संघ था? वो ग्रुप था बारविजा ग्रुप। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला है तीन सौ उनसठ नंबर कह रहा है समकालीन कला आंदोलन का एक आधुनिक रूप जो विचार को प्राथमिकता देता है, दृश्य माध्यमों द्वारा प्रस्तुत किया गया है, जो स्वयं विचार के लिए माध्यमिक है। बात किया जा रहा है संकल्पनात्मक कला की। ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब हो जाएगा। संकल्पनात्मक कला या बारविजा कलाकार दोनों एक ही चीज है, ठीक है। अगला है 370, गोथिक कला के विकास में प्रमुख कारण कौन से थे? तो गोथिक कला के विकास में कलाकारों का समूह, धर्म और नवीन चेतना प्रमुख कारण था। गोथिक शैली में भवन निर्माण किया जाता था। अगला प्रश्न है 371 नंबर प्रश्न, 371 कह रहा है किस शताब्दी में पाश्चात्य कलाकारों ने साहित्य विषयों से निम्न अलग होकर के प्रकृति के निकट सानिध्य स्थापित किया था? तो ये बात किया जा रहा है बारबुजा कलाकारों के बारे में 19वीं शताब्दी के पूर्वार्ध में। इसके पहले जो नौ शास्त्रीयतावाद था उसमें साहित्यों से लोग साहित्यों से चित्रण किया जाता था, लेकिन इधर बात किया जा रहा है बारबुजा कलाकार तो ये बाहर निकल के चित्रण किया करते थे। तीन सौ बहत्तर नंबर का प्रश्न प्रभाववाद, नव प्रभाववाद और उत्तर प्रभाववाद से संबंधित है। प्रभाववाद और इन सभी टर्मिनोलॉजी को समझना बहुत जरूरी है। जैसा कि हमने देखा है कि इसके पहले के जो भी कला शैलियाँ रही हैं, जैसे इसके पहले हम लोगों ने बारबुजा देखा तो बारबुजा का टाइम पीरियड 1830 से लगभग 50 तक मान लीजिएगा, तो ये रहा। लेकिन अब इसके बाद आता है प्रभाववाद। प्रभाववाद और प्रभाववाद, नव प्रभाववाद, उत्तर प्रभाववाद, ये सभी आता है।
और प्रभाववाद की हम बात करेंगे, इसके अलावा आगे हम लोग नौ प्रभाव उत्तर प्रभाववाद की भी बातें करेंगे। तो प्रभाववाद की बात हम करें तो इसका जो समय काल था वो 1870 के आसपास से लेकर के 1880-90 तक चला था। अब प्रभाववाद, ये जो प्रभाववाद 19वीं सदी का एक बहुत प्रसिद्ध कला आंदोलन था, जो कि पेरिस में, पेरिस के कलाकारों, जैसे कि बारहवीं कलाकार पेरिस के कलाकारों के का ही एक संघ था, इसी तरीके से प्रभाववाद जो है इसकी भी शुरुआत पेरिस के कलाकारों ने किया था। और ये एक तरीके से पेरिस के कलाकारों का एक मुक्त संगठन था, फ्री संगठन था। ये क्या किया करते थे, इसमें चित्रों में अपने प्रकाश का ज़्यादा उपयोग किया करते थे और ये आ, कह सकते हैं कि आ, कलर को मतलब कि जैसे पेंट है, रंग है, तो रंगों में ये किसी भी प्रकार का मिश्रण नहीं किया करते थे, रंग में मिश्रण नहीं किया करते थे। और अगर बात किया जाए इसको, इसका नाम किसने दिया था, तो इस ये जो प्रभाववाद कला है, इस आंदोलन का नाम क्लाउड मोनेट ने इसका नाम दिया था, क्लाउड मोनेट ने। और क्लाउड मोनेट ने एक कृति थी, आ, मोने की कृति थी, नहीं क्लाउड मोने की एक कृति थी, सॉरी मैं बता रहा था, क्लाउड मोने की एक कृति है जिसका नाम है impression the sunrise, impression the sunrise, impression the sunrise जो कि मोने की एक कृति है, सूर्योदय इसको हिंदी में कहते हैं सूर्योदय। तो इस कृति को, इस कृति पे व्यंग्य करते हुए, इस कृति पे व्यंग्य करते हुए एक आ, कला समीक्षक थे जिनका नाम था, कला समीक्षक या कला समीक्षक के साथ साथ वो पत्रकार भी थे, तो उनका नाम था लुई लेराय। लुई लेराय ने इस पे व्यंग किया और व्यंग्यात्मक रूप से इसका नाम, इस चित्र का नाम, इस चित्र का, इस चित्र का नाम और इस चित्र के शैली का नाम इन्होंने प्रभाववाद रखा। और ये व्यंग जो है आज वर्तमान में प्रभाववाद के रूप में जानी जाती है। और देखिए इस जो प्रभाववाद शैली है इसमें प्रमुख बात यह है कि इसमें जो रंग होते हैं इनमें प्रकाश का प्रभाव दिखाई देता है। रंगों में या पेंटिंग में या चित्र में प्रकाश का प्रभाव दिखाई देता है। ये बात आप याद रखिएगा। और ये दो चार पॉइंट्स हैं, इनको आप जरूर याद रखिए। जैसे कि पहली पहली कृति कौन सी थी, तो मोने, क्लाउड मोने की कृति थी इम्प्रेशन द सनराइज. और इसका नाम किसने रखा था, तो लुई लेराउ ने इसका नाम रखा था। क्यों? व्यंग्यात्मक रूप में रखा था। और देखिए यहाँ पे प्रकाश का प्रभाव यहाँ पे महत्वपूर्ण भूमिका निभाता था।
और देखिए यहाँ पे जो प्रमुख कलाकार हुए, प्रभाववाद के जो प्रमुख कलाकार हुए, उनमें तो हमने देखा एक मोने हो गए, क्लाउड मोने। क्लाउड मोने के साथ साथ एडवर्ड मोने भी थे। एडवर्ड एडवर्ड मोने, ये दो कलाकार हो गए। इसके अलावा रेनाय, स्टुअर्ट अगस्ट रेनाय इनका नाम है, और एक नाम आपने सुना होगा एदगा देगा, एदगा या एदगर देगा। अब इन लोगों के कई ऊटपटांग नाम कहीं पे कुछ लिखा रहता है, कहीं पे कुछ लिखा रहता है। इसके अलावा जैसे पालवाग हो गए और गोगवा हो गए, इस तरीके के कई कलाकार भी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे। देखिए ये जो प्रभाववाद है, प्रभाववाद की कुछ विशेषता है, जैसे इन विशेषताओं में आप ध्यान रखिएगा। विशेषता में नंबर एक याद रखिए कि यहाँ पे अमिश्रित रंगों का प्रयोग किया जाता है, अमिश्रित रंग का उपयोग किया जाता है। दूसरी बात, यहाँ पे प्रकाश का क्रीड़ा का चित्रण किया जाता है, प्रकाश का क्रीड़ा का चित्रण किया जाता है। तीसरी बात, यहाँ पे काले अथवा भूरे, काले और भूरे रंगों का उपयोग नहीं किया जाता है, काले और भूरे रंगों का उपयोग नहीं किया जाता है और चटक रंगों का उपयोग किया जाता है। चटक रंग तभी होंगे जब अमिश्रित रंग होंगे। साथ ही साथ प्रकाश के प्रकाश के रंगों का क्रीड़ा के माध्यम, प्रकाश के क्रीड़ा का चित्रण भी किया जाता है। मतलब इसमें ज़्यादातर देखेंगे आप सूर्य से संबंधित चित्र भी आपको दिखाई देंगे। और जब बात किया जा रहा है कि काले और भूरे रंग का उपयोग नहीं किया जाएगा, ज़्यादातर इस चित्रों में देखेंगे आप पीला रंग और लाल रंग, गेरुआ रंग, इनका उपयोग ज़्यादातर आपको दिखेगा। तो ये सारी बातें थी प्रभाववाद की, और प्रभाववाद में मोने सबसे प्रमुख हैं। जैसा कलाकारों के बारे में आएगा उसी कलाकार के बारे में हम लोग देखते चलेंगे, ठीक है। तो पहला प्रश्न आपके सामने है, कह रहे हैं किस पाश्चात्य कलाकार ने अपनी पुस्तक हिरोशिगे के काष्ठ छा, छायाचित्र पर आधारित चित्र बनाया था? तो ये बात किया जा रहा है वॉन गॉग का। तो वॉन गॉग ने ही अपनी पुस्तक हिरोशिगे के काष्ठ चित्र पर आधारित चित्र बनाया था। तो हम बात कर रहे हैं वॉन गॉग की। तो वॉन गॉग जो है इनका जन्म अठारह सौ तिरपन ईस्वी में नीदरलैंड में हुआ था। अठारह सौ तिरपन ईस्वी में नीदरलैंड में हुआ था। ये प्रभाववाद के साथ साथ उत्तर प्रभाववाद के भी कलाकार थे। उत्तर प्रभाववाद के भी ये कलाकार माने जाते हैं वॉन गॉग। इनके कुछ प्रमुख चित्र हैं जैसे कि आलू भक्षी या पोटैटो ईटर भी कहते हैं, पोटैटो ईटर हो गया, और सूर्यमुखी का फूल हो गया, जैसे पोटैटो ईटर, सूर्यमुखी का फूल, फूल, तारों भरी रात, तारों भरी रात, इसके अलावा the night cafe, the night cafe, इसके अलावा ताश के खिलाड़ी, ताश के खिलाड़ी के खिलाड़ी, इसके अलावा ताहिती वासी, ताहिती वासी, ये इनके कुछ प्रमुख चित्र हैं। <clears throat> और देखिए इनके इनकी कुछ विशेषता है, जैसे कि वान गाग की जो तूलिका आघात है उसको रेंगता हुआ सर्प भी कहा जाता है। जैसे जो इनके ब्रश है उसको प्रभाव को क्या कहा, जैसे ये ब्रश इन्होंने पेंटिंग किया तो इसको क्या कहते हैं लोग, रेंगता हुआ सर्प, रेंगता हुआ सर्प भी इसको कहते हैं। और इनकी खास बात यह है कि वान गॉग की कि इन्होंने ही सबसे पहले प्रतीकवादी चित्र बनाया था। प्रतीकवादी चित्र को शुरुआत इन्होंने ही किया था वान गॉग ने। तो ये सारी बातें थी वान गॉग के बारे में, और उम्मीद है वान गॉग से आप लोग अच्छी तरीके से परिचित हो गए हैं। तो यहाँ पे बात किया जा रहा था वान गॉग का, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न है तृण का भोजन। तृण का भोजन जो है ये प्रभाववाद का सबसे प्रमुख चित्र है, क्योंकि इसकी बहुत कटु आलोचना हुई थी। एडवर्ड मोने का ये चित्र है, या एडवर्ड मोने के, या एडवर्ड मोने का ये सबसे प्रमुख चित्र इसको कह सकते हैं। एक प्रदर्शनी हुई थी जिसका नाम था सलो द रिफ्यूजेज। मैं इसके, इनके बारे में एक नए पेज पर मैं बता दे रहा हूँ। हम बात कर रहे थे एडवर्ड मोने के, एडवर्ड मोने के बारे में बात कर रहे थे। एडवर्ड मोने के बारे में हम बात कर रहे थे, इनके बारे में हम पूरी पूरी तरीके से सारी एक एक पॉइंट्स को क्लियर करते हुए आगे चलेंगे। देखिए, इनका जन्म 1832 ईस्वी में फ्रांस में हुआ था और अठारह सौ तिरासी ईस्वी में इनकी मृत्यु हो गई थी। और फ्रांस के ये कलाकार थे, जैसा कि मैंने बताया कि प्रभाववाद जो है पेरिस के नज़दीक, पेरिस में ही या वहाँ के आसपास में ही ये शुरुआत हुआ था प्रभाववाद का। अब देखिए, इन्होंने अठारह सौ कहीं कहीं बासठ लिखा है, कहीं कहीं तिरसठ, अठारह सौ बासठ तिरसठ में, तिरसठ ज़्यादातर जगहों पर मिलेगा। अठारह सौ तिरसठ ईस्वी में एक प्रदर्शनी हुई थी और प्रदर्शनी का नाम था सलो द रिफ्यूजेज, रिफ्यूजेज मतलब कि यहाँ पे अठारह सौ तिरसठ, अठारह सौ तिरसठ ईस्वी में अस्वीकार चित्रों की प्रदर्शनी हुई थी। अस्वीकार चित्रों की प्रदर्शनी हुई थी। अस्वीकार चित्र मतलब जैसे कि वहां पे पेरिस में एक प्रदर्शनी लगी हुई थी, उस प्रदर्शनी में इनके चित्र को अस्वीकार कर दिया गया था और वहीं बगल में ही एक प्रदर्शनी लगी जिसका नाम रखा गया अस्वीकार चित्र। 600 के आसपास चित्र अस्वीकार किए गए थे और उन सभी चित्रों को वहां पे प्रदर्शित किया गया था, अस्वीकार चित्रों की प्रदर्शनी। अब देखिए अस्वीकार चित्रों की प्रदर्शनी में इनका चित्र सामने आया था जिसका नाम था तृण का भोजन, और इसकी कटु आलोचना हुई थी क्योंकि इसमें एक नग्न स्त्री को भी इन्होंने चित्रित किया था। और यहीं से शुरुआत मानी जाती है एड, एडवर्ड मोने के चित्र से, एडवर्ड मोने के इसी तृण के भोजन के चित्र से प्रभाववाद की शुरुआत मानी जाती है। ठीक है, इसके अलावा अच्छा, तृण का भोजन का पूर्व नाम स्नान था, याद रखिएगा, तृण के भोजन का पूर्व नाम स्नान था। और तृण के भोजन के अलावा इनके कई अन्य चित्र थे, जैसे कि बांसुरी वाला, बांसुरी वाला, बांसुरी वाले के अलावा तोते वाली स्त्री, तोते वाली स्त्री के अलावा अच्छी बियर, अच्छी बियर, अच्छी बियर के अलावा नाव पर सवारी, नाव पर सवारी, इसके अलावा जॉर्ज मूर का व्यक्ति चित्र, व्यक्ति चित्र, शराबी, और शराबी के अलावा एमिली जोला, एमिली जोला, इसके अलावा स्पेनिश गिटार वादक, स्पेनिश गिटार वादक आदि इनकी प्रमुख चित्र रही हैं। तो हम लोगों ने एडवर्ड मोने के बारे में पूरी तरीके से देखा, विस्तार से देखा कि इनका जन्म 1832 ईस्वी में हुआ था और अठारह ईस्वी में एक प्रदर्शनी हुई थी जिसका नाम था सेलो द रिफ्यूजीज, अप्रदर्शित अस्वीकार चित्रों की प्रदर्शनी, जिसमें तृण का भोजन नाम इनका चित्र प्रदर्शित किया गया था, जिसको जिसका पूर्व नाम था स्नान, और इसमें एक नग्न स्त्री को चित्रित किया गया था दो पुरुषों के बीच में। और देखिए इसके अलावा इनके इसके अलावा जो है इनके प्रमुख चित्र में रहे हैं बांसुरी वाला, तोते वाली स्त्री, अच्छी बियर, नाव पर सवारी, जॉर्ज मूर का व्यक्ति चित्र, शराबी, और शराबी के अलावा एमिली जोला और स्पेनिश गिटार वादक, ये इनकी प्रमुख चित्र हैं। और इससे ज़्यादा एडवर्ड मोने के बारे में कहीं पर भी कुछ नहीं पूछा जाएगा।
एक प्रश्न ये पूछा जाएगा, ओलंपिया किसका चित्र है? ओलंपिया, ओलंपिया, ओलंपिया के बारे में भी पूछ लेगा आपसे, ठीक है, ओलंपिया के बारे में पूछ लेगा, ओलंपिया किसका चित्र है, ठीक है। एक ऑप्शन में दे देगा सेजा, सेजा गलत होगा और यही सही होगा, ओलंपिया मोने का चित्र है, ठीक है। तो हम बात करें 373 का, और 373 का सही जवाब हो जाएगा option number A, Edward Monet. देखिए दो मोने हैं, एक क्लॉड मोने, एक एडवर्ड मोने। क्लॉड मोने का चित्र वो है जिसको मैंने बताया था इंप्रेशन द सनराइज, और इनका ये है क्या नाम है कि तृण का भोजन, ठीक है। 374 कह रहा है कि आ, किस इनमें से किस वाद्य के चित्रकार विशुद्ध मूल रंगों के अमिश्रित छोटे धब्बों में रंगांकन किया करते थे। जैसा कि हमने बताया प्रभाववाद में, प्रभाववाद में कलाकार अमिश्रित रंगों का उपयोग किया करते थे, लेकिन छोटे धब्बों का उपयोग किया करते थे नौ प्रभाववादी कलाकार। नौ प्रभाववादी कलाकार छोटे धब्बों का उपयोग किया करते थे, इसी कारण इसका नाम पड़ा बिंदुवाद। बिंदुवाद या कहीं कहीं पे विभाजनवाद भी इसका नाम पड़ गया है। दोनों बातें हैं, थोड़ा सा इसके बारे में भी देख लेते हैं नौ प्रभाववाद के बारे में। आ, उत्तर प्रभाववाद, नौ प्रभाववाद, उत्तर प्रभाववाद, तीनों के प्रश्न सम्मिलित रूप में आपको देखने को मिलेंगे, तो इसलिए आप धैर्य बनाए रखिए। अब हम नौ प्रभाववाद के बारे में देखेंगे। नौ प्रभाववाद, नौ प्रभाववाद को हम लोग बिंदुवाद भी कहते हैं क्योंकि इसमें छोटे छोटे बिंदुओं का उपयोग किया जाता है। इसको कहीं कहीं पे विभाजनवाद भी कहते हैं, विभाजनवाद। नौ प्रभाववाद, बिंदुवाद और विभाजनवाद तीनों चीजें सामने आती हैं। अब देखिए नौ प्रभाववाद जो शब्द है इसे 1886 ईस्वी में एक फ्रांसीसी कला समीक्षक थे जिसका नाम था फ्लिक्स, फ्लिक्स फेलान, फ्लिक्स फेलान ने इस नाम को दिया था 1886 ईस्वी में। यह प्रश्न भी आपसे पूछा जाएगा, फ्लिक्स फेलान, फेलान कि नौ प्रभाववाद नाम किसने दिया था, तो नौ प्रभाववाद नाम दिया था फ्लिक्स फैलान ने। और इन, इन्होंने एक चित्र देखा था, सेरा का चित्र था, सोरा का चित्र था, सोरा सेरा कुछ भी के लिए सोरा का चित्र था। उस चित्र को देखने के बाद इन्होंने कहा था, इस शैली का नाम रखा था नौ प्रभाववाद। और सेरा का कौन सा चित्र इन्होंने देखा था, चित्र का नाम था रविवार की दोपहर, रविवार की दोपहर या स्नान घाट, अब देखिए दोपहर का चित्र था तो प्रभाववाद उसमें सूर्य को दिखाना ही था तो प्रभाववाद था ही। और स्नान आ, क्या नाम है कि प्रभाववाद था और इन्होंने क्या किया था आ, क्या नाम है कि उसको इस चित्र को देख के इन्होंने नव प्रभाववाद नाम दिया था। अब देखिए रंगों की चमक के कारण इसका नाम नव प्रभाववाद पड़ा और नव प्रभाववाद मतलब कि रंगों की चमक के कारण इसका नाम नव प्रभाववाद का नाम का नाम प्रकाशवाद पड़ा था, प्रकाशवाद। और क्या नाम है कि इसमें भी रंगों को अमिश्रित रंगों का उपयोग इसमें भी किया जाता था नव प्रभाववाद में। जैसा कि मैंने बताया कि ये जो स्नान घाट है, स्नान स्थल या स्नान घाट, ये नव प्रभाववाद का प्रथम चित्र है जिसको सोरा ने बनाया था और इसको फिलिप फेलान ने देखा और इसका नाम रख दिया नव प्रभाववाद। ठीक है, तो चलते हैं नव प्रभाववाद के आगे। हाँ, तो इस प्रश्न का जवाब हो जाएगा नव प्रभाववाद, ऑप्शन नंबर सी। छोटे धब्बों का उपयोग से याद रखिएगा कि नव प्रभाववाद, क्योंकि विशुद्ध रंगों का उपयोग तो उसमें भी हुआ था प्रभाववाद में, लेकिन नव प्रभाववाद का अंतर आ जाता है छोटे धब्बों के रंगांकन से। चलते हैं 375 नंबर के ओर। कह रहा है इनमें से कौन प्रभाववादी चित्रकार नहीं है? मिले प्रभाववादी चित्रकार नहीं है, बाकी एडवर्ड क्या नाम है कि सॉरी देगास और मोने और सिसली, ये तीनों प्रभाववादी चित्रकार हैं। कह रहा है कि तीन सौ छिहत्तर छिहत्तर नंबर प्रश्न, उत्तर प्रभाववादी चित्रकार कौन नहीं है? उत्तर प्रभाववादी चित्रकार मातिस उत्तर प्रभाववादी चित्रकार नहीं है, बाकी सभी क्या नाम है कि उत्तर प्रभाववादी चित्रकार हैं। और मातिस ये फाववाद या जंगलवाद के कलाकार माने जाते हैं। अब जैसा कि हमने बताया कि नव प्रभाववाद का जनक या नव प्रभाववाद का प्रथम चित्रकार जो था वो सोरा थे, लेकिन उत्तर प्रभाववाद के जो जनक माने जाते हैं वो सेजा माने जाते हैं। उत्तर प्रभाववाद के जनक सेजा माने जाते हैं। और इसका नामकरण किसने किया था? कल एक कला समीक्षक थे, उत्तर प्रभाववाद का नाम रखा था एक कला समीक्षक जिसका नाम था Roger Fry. Roger Fry Fry Roger Fry ने इसका नाम रखा था उत्तर प्रभाववाद। इसमें प्रमुख कलाकार के रूप में सेजान आ जाते हैं, वानगो आ जाते हैं, गोगो आ जाते हैं, ये तीन चार कलाकार उत्तर प्रभाववाद से आ जाते हैं। तो 376 नंबर प्रश्न में पूछ रहा था कि कौन सा कलाकार उत्तर प्रभाववादी कलाकार नहीं है, तो हेनरी मातिस फाववाद या जंगलवाद का कलाकार माना जाता है, बाकी सभी उत्तर प्रभाववाद के कलाकार माने जाते हैं। 377 नंबर प्रश्न आपके सामने है और कह रहा है नव प्रभाववाद शैली के जनक कौन माने जाते हैं। जैसा कि मैंने बताया जॉर्ज सोरा जिन्होंने स्नान घाट को चित्रित किया था वो नव प्रभाववाद के जनक माने जाते हैं।
ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब हो जाएगा। वान गाग के चित्र से कौन प्रभावित था? तो वान गाग मतलब वान गाग के चित्र किससे प्रभावित थे? तो वान गाग के चित्र प्रभाववाद से प्रभावित थे। और थोड़ा सा वान गाग के बारे में हम लोग जान जाए, जान ले तो वो ज़्यादा ठीक होगा। वान गाग के बारे में आ, अच्छा हमने बताया था वान गाग के बारे में, इसके पहले चित्र में मैंने बताया था, तो कोई बात नहीं। ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब हो जाएगा। नीदरलैंड के जन्म कलाकार हैं वान गॉग। तीन सौ उन्यासी नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस प्रभाववादी चित्रकार ने जापानी प्रिंट से सर्वाधिक सीखा था? जापानी प्रिंट से सीखा था मोने ने, क्लोद मोने ने। तो क्लोद मोने ने जापानी प्रिंट से सबसे ज्यादा सीखा था, तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब हो जाएगा। और क्लोद मोने के बारे में हम लोगों ने नहीं देखा, इसलिए क्लोद मोने के बारे में हम लोग देखना जरूरी है। थोड़ा सा देख लेते हैं क्लोद मोने के बारे में। एक एडवर्ड मोने, एक क्लोद मोने, ठीक है। इनका जन्म हुआ था 1840 ईस्वी में, कहीं कहीं 1841 लिखा मिल जाता है, 1840-41 कुछ भी, दोनों बातें सही है। जन्म कहाँ पे हुआ था? पेरिस में। पेरिस मतलब फ्रांस में। फ्रांस में क्लोद मोने का जन्म हुआ था। और इन्होंने एक चित्र श्रृंखला बनाई थी, जिस चित्र श्रृंखला का नाम है water lilies. Water lilies, lily का एक फूल होता है ना, लिली पुष्प होता है, उसी पे एक जल में एक तालाब बना, उसी में है ये वाटर लिलीज। और इसके अलावा हेक्सटेंस रुआ कैथेड्रल भी बनाया है, हेक्सटेंस रुआ कैथेड्रल, ये इनकी चित्र श्रृंखला है। ये दोनों इनके चित्र श्रृंखला में गिने जाते हैं। इसके अलावा इन्हें इन्होंने कई कलाकृतियों को बनाया है, जैसे कि आपका हो गया इम्प्रेशन द सनराइज, सनराइज। इसके अलावा इन्होंने बनाया women with a personal, women with a personal. इसके अलावा इन्होंने बनाया Irises, Irises in Monet's garden, garden. इसके अलावा इन्होंने बनाया guard garden at Santee, at Santee. इसके अलावा इन्होंने बनाया प्रमुख चित्र है घास का ढेर, घास का ढेर के अलावा इन्होंने बनाया painter of series, painter of series. और देखिए क्लॉद मोने के बारे में थोड़ा सा और जान लीजिए कि क्लॉद मोने ने सर्वाधिक जापानी पेंट, जापानी प्रिंट में सर्वाधिक चित्र बनाए थे। जापानी प्रिंट में इन्होंने सर्वाधिक चित्र बनाए हुए थे। और देखिए जैसा कि हमने बताया था कि एक चित्रकार थे, व्यंग्य चित्रकार थे, आ, मतलब एक व्यंग्य, व्यंग्य के रूप में एक क्या नाम है, एक पत्रकार ने, एक पत्रकार थे जिन्होंने व्यंग्य के रूप में इनके चित्र इम्प्रेशन द सनराइज के नाम के ऊपर प्रभाववाद रखा था। और उस पत्रकार का भी नाम पूछ लिया जाता है, लुई सी राय नाम है, Louis C Rai. Louis C Rai ने ही इनके चित्र इम्प्रेशन द सनराइज को व्यंग्यात्मक रूप से प्रभाववाद कहा था। इस पत्रकार का नाम याद रखिएगा, लुई सी राय नाम था। और जैसा कि हमने बताया कि प्रभाववाद के कलाकार ज़्यादातर स्टूडियो पेंटिंग के विरोधी रहते थे। ये पुरजोर से इसका विरोध किया करते थे स्टूडियो पेंटिंग का। स्टूडियो पेंटिंग ये कहा करते थे कि स्टूडियो में बैठ के पेंटिंग कौन करता है, पागल लोग करते हैं। तो ये सारी बातें थी क्लॉद मोने के बारे में। क्लॉद मोने कुछ भी कहिए। तो यहाँ पे हम लोगों ने देखा 300, हाँ ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला 380 नंबर के प्रश्न की ओर चल रहे हैं। 380 नंबर प्रश्न आप सभी के सामने आ रहा है। कह रहा है द थिंकर नामक मूर्ति को किसने बनाया है? तो द थिंकर को बनाया है रोंदा ने। रोंदा ने द थिंकर को बनाया है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब हो जाएगा। द थिंकर एक मूर्ति शिल्प है और इस मूर्ति शिल्प को बनाया है रोंदा ने, इसलिए ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी इसका सही जवाब हो जाएगा। आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। 381 नंबर प्रश्न, और 381 नंबर प्रश्न आपके सामने है। 381 नंबर प्रश्न, अच्छा ध्यान रखिएगा ये जो मूर्ति शिल्प है द थिंकर, इसको ब्रॉन्ज माध्यम में बनाया गया है, ब्रॉन्ज माध्यम में इसको बनाया गया है। कह रहा है स्नान मग्न युवतियां के चित्रकार कौन है? तो सेजा इसके चित्रकार हैं, सेजा। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब हो जाएगा। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपके सामने है।
और अगला प्रश्न कह रहा है तीन सौ बयासी नंबर कि द नाइट कैफे किस कलाकार की कृति है? द नाइट कैफे को बनाया है वॉन गॉग ने। और वॉन गॉग के बारे में हम लोगों ने देखा है कि अठारह सौ तिरपन में नीदरलैंड में इनका जन्म हुआ था और इन्होंने द नाइट कैफे के अलावा आलू बख्शी, सूर्यमुखी का फूल, तारों भरी रात, द नाइट कैफे, ताश के खिलाड़ी डॉक्टर गैसेट का चित्र और ताहिती ताहित ताहितीवासी इत्यादि इन्होंने चित्र चित्रित किया है। जैसा कि हमने बताया कि इनके तूलिका के आघातों को इनके जो इन्होंने जो ब्रश चलाते थे इसको लोग कहा करते थे कि रेंगता हुआ सांप। सनराइज इंप्रेशन के चित्रकार कौन है? तो सनराइज इंप्रेशन के चित्रकार हैं क्लॉद मोने। इन्हीं के चित्र को व्यंग्यात्मक रूप से कहा गया प्रभाववाद। प्रभाववाद का मुख्य तत्व क्या है? तो प्रभाववाद का मुख्य तत्व है प्रकाश का बदलता रंग। ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब हो जाएगा। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। तीन सौ पचासी नंबर। तीन सौ पचासी नंबर कह रहा है किस वाद को इंद्रधनुषी वाद के नाम से पुकारा जाता है? प्रभाववाद को इंद्रधनुषी नाम से पुकारा जाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब हो जाएगा। तीन सौ छियासी नंबर कह रहा है प्रभाववाद का बीजारोपण कब हुआ था? जैसा कि मैंने बताया अठारह सौ तिरपन ईस्वी में अप्रदर, मतलब अस्वीकृत चित्रों की प्रदर्शनी हुई थी और इसमें इम्प्रेशन सनराइज को चित्रित नहीं, तृण का भोजन को चित्रित किया गया था और इसी के नाम पे ही प्रभाववाद का बीजारोपण हुआ था। पेरिस में ये प्रदर्शनी हुई थी। तीन सौ सड़सठ नंबर प्रश्न आपके सामने है, प्रभाववाद की एकमात्र महिला चित्रकार कौन थी? प्रभाववाद की महिला चित्रकार का नाम था मैरी कैसाट और ये एदगा देगा की शिष्या भी रही थी। देगा की ये शिष्या रही थी कैसी मैराट। ठीक है। तीन सौ अठासी नंबर प्रश्न आपके सामने है, कह रहा है कि हेनरी मूर हेनरी मूर किससे सबसे ज्यादा प्रभावित थे? तो हेनरी मूर जो है ये माया एक सभ्यता हुआ करती थी, तो हेनरी मूर माया सभ्यता से और क्या नाम है कि अज़टेक मूर्ति कला से दोनों से बहुत ज्यादा प्रभावित थे, इसलिए ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब हो जाएगा। हेनरी मूर के बारे में देखना बनता है, इसलिए हम लोग थोड़ा सा देख लेते हैं हेनरी मूर के बारे में। हेनरी मूर का जन्म जो हुआ था अठारह सौ अड़तालीस ईस्वी में इनका जन्म हुआ था और इनका जन्म इंग्लैंड में हुआ था। इंग्लैंड में इनका जन्म अठारह सौ अड़तालीस ईस्वी में हुआ था। ये जो है स्कल्पचर मतलब मूर्तिकार के रूप में, चित्रकार के रूप में और ग्राफिक पेंटिंग के, ग्राफिक कलाकार के रूप में भी ये जाने जाते हैं।
जैसा कि मैंने बताया कि इनके ऊपर माया सभ्यता, मतलब एक सिविलाइजेशन थी माया सभ्यता, और एज़टेक मूर्ति कला का इन पे बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ा था। अब इंग्लैंड के कलाकार हैं तो ये राजा रानी का चित्र जरूर बनाएंगे, तो इन्होंने किंग एंड क्वीन का भी चित्र बनाया। इसके अलावा सीटेक वुमेन का भी इन्होंने चित्र बनाया, सीटेक वुमेन का भी इन्होंने चित्र बनाया। इसके अलावा इन्होंने न्यूक्लियर एनर्जी का भी चित्र बनाया, nuclear energy, knife into peace, knife into peace को भी चित्रित किया, और ड्रैप्ड सीटेड वुमेन भी इन्होंने बनाया, ड्रैप्ड सीटेड वुमेन को भी इन्होंने चित्रित किया। इनकी कुछ खास बातें हैं जिनको आप जानना, आपको जानना जरूरी है। जैसे हेनरी मूर अपने शिल्प को खुले में रखना, रखा करते थे, खुले में रखने की नुमाइंदगी किया करते थे, क्योंकि वो चाहते थे कि उनका शिल्प केवल सजावटी वस्तुओं, सजावटी वस्तु बनकर न रह जाए, अपितु वो लोगों को अनुप्रेरित भी करे, लोगों को प्रेरणा भी प्रदान करे। और हेनरी मूर जो है अपनी विशाल आकार की मूर्ति शिल्प में स्मारकीय अंकन के लिए बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध थे, क्योंकि वे मूर्तिकार के रूप में ज़्यादा जाने जाते थे। चित्र, हर मूर्तिकार चित्रकार तो होता ही है, तो मूर्तिकार थे, मूर्तिकार के रूप में ये ज़्यादा प्रसिद्ध थे। तो चलते हैं हेनरी मूर के बारे में। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब हो जाएगा। तीन सौ नौसी नंबर प्रश्न आपके सामने है, कह रहा है सौंदर्य के प्रति हेनरी मूर का लक्षण केवल इतना, केवल इसका प्रसन्न करने वाला पहलू नहीं था। कथन एकदम सही कह रहा है, तर्क कह रहा है कि आदि मूर्तिकला की भांति हेनरी मूर के कार्य में आंतरिक दबी हुई शक्ति है। तो कथन और तर्क दोनों सही है, इसलिए ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब हो जाएगा। 390 नंबर प्रश्न कह रहा है कि हेनरी मूर ने स्मारकीय प्रतिमाओं में हेनरी मूर ने स्मारकीय प्रतिमाओं के निर्माण को वरीयता दी। कारण यह है कि वह वह केवल यही चाहते थे, नहीं ये सही है, कथन सही है, और तर्क कह रहा है वह केवल यही चाहते थे कि कुल जन समुदाय उन्हें देखे। तर्क गलत है, कथन सही है, तर्क गलत है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब हो जाएगा। तीन सौ इक्यानवे नंबर प्रश्न आपके सामने आ रहा है और कह रहा है हेनरी मूर ने अपने शिल्प को खुले स्थान में रखने की वरीयता दी ताकि उन्हें सभी देख सके। कथन सही है, क्योंकि वो चाहते थे कि उनका शिल्प केवल सजावटी वस्तु बनकर न रह जाए, बल्कि लोग उनसे कुछ सीखें भी। दोनों सही है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब हो जाएगा। तीन सौ बानवे नंबर प्रश्न कह रहा है कि भाग गया।
हाँ, मैं प्रकृति की अनुकृति नहीं करना चाहता हूँ, मैं उसे पुनः आ, मैं इसे पुनः मूर्तियां करना चाहता हूँ। ये किसका कथन है? तो ये सेजा का कथन है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब हो जाएगा। तीन सौ तिरानवे सनफ्लावर किसकी प्रसिद्ध कृति है? सनफ्लावर को वान गॉग ने बनाया। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब हो जाएगा। तीन सौ चौरानवे नंबर प्रश्न, और तीन सौ चौरानवे नंबर कह रहा है कि हेनरी मूर ने अपने मूर्ति शिल्प में स्मारकी के अंकन के लिए प्रसिद्ध थे। कथन एकदम सही है। तर्क कह रहा है विशाल आकार होने के कारण उनके मूर्ति शिल्प स्मारकी थे। तर्क कथन दोनों सही है, इसलिए ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न आपके सामने है, नव प्रभाववाद के प्रणेता कौन है? जैसा कि मैंने बताया, जान सोरा, जान सिउरा, कुछ भी कहिए, ये नव प्रभाववाद के प्रणेता माने जाते हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब हो जाएगा। और देखिए अब आगे एक बात की जा रही है, चित्र दिखाया जा रहा है और इस चित्र का नाम है कैनकून कैनकून नर्तकी। कैनकून नर्तकी इस चित्र का नाम है। और आ, पूछ रहा है, हाँ, कह रहा है कि जैन अविरल कौन है? तो इसमें कैनकून नर्तकी जो है वो जैन अविरल है। और ये जान लीजिए कि इसको किसने बनाया है, तो इसको बनाया है लोत्रेक ने। लोत्रेक ने इसको बनाया है। हेनरी द लुत्रो, कुछ भी कह लीजिए इनका नाम, लोत्रेक याद कर लीजिए, लोत्रेक से ही आप लोग याद कर पाएंगे। थोड़ा सा इनके बारे में भी हम लोग जान लेते हैं, हेनरी द लोत्रेक के बारे में। अब देखिए अठारह सौ चौंसठ ईस्वी में इनका जन्म हुआ था, फ्रांस में ही, जाहिर सी बात है इनका भी जन्म हुआ है। और देखिए ये उत्तर प्रभाववादी कलाकार थे, उत्तर प्रभाववादी कलाकार थे। और ये देखिए कानकून नर्तकी जो है कि इनकी लिथोग्राफ में ही चित्रित की गई थी। और लिथोग्राफ में कोई प्रश्न आ जाए तो इन्हीं का नाम लगा दीजिए, लोत्रेक का सही हो जाएगा, इन्हीं के नाम पे टिक लगा दीजिएगा। और देखिए मौलिन रोज और पेरिस का बगीचा और सेलो द सेलो द आर अंकोएस और मुल रोज, मुल रोज इनकी प्रमुख कृति है, जिसे मदिरालय भी कहते हैं, मदिरालय, मुल रोज मदिरालय भी कहते हैं। The box at the theatre in bed और क्वाड्रिल एट मुलिरोज, ये इनकी कई प्रमुख कृतियां हैं। और देखिए लोत्रेक ने ओपेरा प्रदर्शनी के लिए पोस्टर तैयार किया था। ओपेरा प्रदर्शनी के लिए ये पोस्टर तैयार किया करते थे। पोस्टर में ना आ जाए तो पोस्टर में भी इनका नाम लोत्रेक का ही नाम टिक करिएगा। पोस्टर में आ जाए और लिथोग्राफी में, लिथोग्राफी मतलब पत्थर से अंकन, छपाई वर्ग की एक प्रक्रिया होती है। लिथो का मतलब पत्थर होता है, अस्म पत्थर कुछ भी कहिए, सारी चीजें एक ही होती है। तो वो छपाई का एक पद्धति है, तो उसी के माध्यम से ये पोस्टर तैयार किया करते थे। जो मैंने बताया कैनकुन नर्तकी, वो पोस्टर ही है। और ये चित्रकार, प्रिंट मेकर, ड्राफ्टमैन और क्या नाम है, इलेक्ट्रेटर के रूप में ये जाने जाते हैं।
तो अब यहीं से सारे प्रश्नों का जवाब जितने भी चित्र वाले हैं सब मिल जाएगा आपको। हाँ, तो अब अगला कह रहा है कि किस माध्यम में चित्रित किया गया है। इसे चित्रित किया गया है कलर <coughs> लिथोग्राफ में, पोस्टर तो है ही ये। अगला कह रहा है कि किस आंदोलन से संबंधित ये कलाकार है, तो ये उत्तर प्रभाव से संबंधित कलाकार है। और ये पूछ रहा है कि ये चित्र क्या है, तो कैनकून नर्तकी एक लिथोग्राफ है, इसी के बारे में पूछ रहा है। तीन सौ निन्यानवे मतलब लगभग चार सौ प्रश्न कंप्लीट हो चुके हैं और ये वीडियो थोड़ा सा लंबा हो गया है और आप सभी के सहयोग की हम आकांक्षा करते हैं। सहयोग बस इतना ही करना है, चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने मित्रों में भी चैनल को शेयर करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।